हेलो, इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के function library Group में insert function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जानते हैं कि function library Group होता क्या है। इस ग्रुप में फार्मूला को शामिल किया है ताकि हम एक्सेल फार्मूला को इस ग्रुप से एक्सेस कर सकें। तो इसमें सबसे पहले insert function है। ये फंक्शन हमें फंक्शन सर्च करने या उस प्रकार के फंक्शन का चयन करने में सहायता करता है जिसे हम करना चाहते हैं। तो insert function को अगर हम कीबोर्ड की शॉर्टकट की से ओपन करना चाहते हैं तो हम कीबोर्ड से shift plus F three key press करेंगे। ये देखो, shift plus F three key press की तो ये insert function यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद करते हैं। तो यहाँ पे हम ये सीखेंगे कि insert function में काम कैसे किया जाता है। जैसे insert function में सम कैसे किया जाता है, एवरेज कैसे निकाली जाती है, काउंट कैसे किया जाता है, मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकाली जाती है, मिनिमम वैल्यू। तो इसको यहाँ पे हम करेंगे। ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो डेटा है मोहित का, ये यहाँ पे ये मार्क्स है, इनका टोटल हमें यहाँ पे चाहिए। तो इनका टोटल करने के लिए हम एक तो यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, यहाँ पे इक्वल टू लिखा। किसी भी फार्मूला को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले इक्वल टू यहाँ पे लिखा जाता है। इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे सम, ये सम लिखा। सम लिखते ही यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। ये देखो डबल क्लिक किया। करने के बाद यहाँ पे नंबर लिखेंगे। तो नंबर रेंज ये हम सेलेक्ट करेंगे किसका किसका हमने यहाँ पे सम करना है। तो इसको यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे रेंज को। रेंज को सिलेक्ट करने के बाद ये ब्रैकेट बंद करने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद तो ये देखो ये जो मार्क्स है इनका टोटल यहाँ पे आ जाएगा। तो एक तो हम इसके ज़रिए सम यहाँ पे निकाल सकते हैं। अगर यही सम हमने insert function के ज़रिए निकालना है, ये यहाँ पे दिए गया है insert function, तो इसके ज़रिए अगर हम यहाँ पे सम निकालना चाहते हैं तो इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे। ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे insert function यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये insert function डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है सर्च फॉर ए फंक्शन। यहाँ पे सर्च फॉर ए फंक्शन लिखा हुआ है कि हमने कौन सा फंक्शन यहाँ पे अप्लाई करना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे। तो हमने यहाँ पे सम ये अप्लाई करना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सम। ये सम लिखा कि हमें यहाँ पे सम करना है। सम करने के बाद यहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट ए फंक्शन। तो सेलेक्ट ए फंक्शन इसमें सारे यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे कि अब करना क्या है। तो यहाँ पे सम करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ये ओके पे क्लिक करने के बाद ये फंक्शन आर्गूमेंट्स डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसमें यहाँ पे ये नंबर दिया हुआ है नंबर वन, यहाँ पे हम रेंज सेलेक्ट करेंगे कि किन किन नंबर्स का हमें यहाँ पे सम चाहिए। तो हम ये जैसे ये फर्स्ट वाली ये हम रेंज सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेंज सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया बी टू और इसके बाद कॉलन एफ टू। तो हमने क्या है यहाँ पे ये बी टू है, ये बी टू और ये एफ टू, यहाँ तक हमने ये सम करना है। तो ये रेंज यहाँ पे आ गई। आने के बाद ये देखो किसका किसका सम है यहाँ पे 88, comma eighty five, comma sixty five, comma ninety five, comma seventy five, ये रेंज यहाँ पे आ गई है। आने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये 408 यहाँ पे टोटल यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम insert function के ज़रिए सम निकाल सकते हैं। इसके बाद है आगे एवरेज। अगर हम एवरेज निकालना चाहते हैं तो एवरेज निकालने के लिए यहाँ पे हम लिखेंगे इक्वल टू, ये किसी भी फार्मूला को स्टार्ट करने के लिए इक्वल टू यूज़ किया जाता है, इक्वल टू लिखा, इसके बाद एवरेज ए बी लिखा और ये देखो नीचे ये ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे एवरेज पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ये रेंज सेलेक्ट करेंगे किसकी एवरेज निकालनी है, ये रेंज हमने यहाँ पे सेलेक्ट की। करने के बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की। बंद करने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो 76.2 यहाँ पे एवरेज निकल जाएगी। अगर हम इसी एवरेज को insert function के जरिए निकालना चाहते हैं तो हम इसको डिलीट करेंगे। यहाँ पे ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद ये हम यहाँ पे insert function यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे एवरेज। एवरेज लिखा। लिखने के बाद हमने यहाँ पे गो पे क्लिक किया। गो पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे एवरेज लिखा हुआ आ गया। सेलेक्ट ए फंक्शन यहाँ पे एवरेज आ गया। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये हमारे पास एवरेज, ये देखो यहाँ पे एवरेज लिखा हुआ आ गया कि यहाँ पे हम क्या निकालेंगे, एवरेज निकालेंगे। इसके बाद यहाँ पे नंबर वन यहाँ पे दिया गया है कि कौन सी रेंज हमें चाहिए जिसकी एवरेज निकालनी है, तो हमें इसकी एवरेज निकालनी है। यहाँ पे हम इसको सिलेक्ट करेंगे। ये देखो ये रेंज हमने ये सिलेक्ट की। सिलेक्ट करने के बाद ये देखो यहाँ पे B three colon F three, तो ये देखो ये बी थ्री है, ये एफ थ्री है, इसकी एवरेज हमने निकालनी है। ये देखो इसके बीच में जितने भी हैं इनकी एवरेज निकालनी है। तो कौन कौन से यहाँ पे नंबर हैं, ये देखो 98 है, 49 है, 65 है, 85 है और 84 है। इनकी एवरेज हमने यहाँ पे निकालनी है। इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे insert function के जरिए यहाँ पे एवरेज निकल के यहाँ पे आ जाएगी।
तो इस प्रकार हम यहाँ पे एवरेज निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे काउंट करने हैं कि ये कितने नंबर हैं। तो इसको काउंट करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और सिंपली हम काउंट कैसे करते हैं, इसको इक्वल टू साइन लगाएंगे। ये देखो काउंट यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे काउंट आ गया। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, हम यहाँ पे रेंज सेलेक्ट करेंगे। ये हमने रेंज सेलेक्ट की कि ये कितने काउंट होके आ जाएं कि कितने हैं ये। इसके बाद ब्रैकेट ये बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये जो नंबर है ये कितने थे, ये काउंट करके यहाँ पे बता दिया है, ये वन टू थ्री फोर फाइव, ये फाइव नंबर है ये। तो इसी को अगर हम insert function के ज़रिए करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको डिलीट करते हैं। ये डिलीट किए, डिलीट करने के बाद insert function पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे सर्च फॉर ए फंक्शन, यहाँ पे लिखेंगे काउंट। यहाँ पे हमने काउंट लिखा, ये देखो काउंट लिखने के बाद यहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे। गो पे क्लिक करने के बाद ये सिलेक्ट ए फंक्शन यहाँ पे सबसे ऊपर आ जाएगा काउंट, यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया काउंट। तो ये बता रहा है कि यहाँ पे क्या होगा, ये नंबर की काउंटिंग होगी। तो यहाँ पे काउंट लिखा हुआ है, यहाँ पे वैल्यू, यहाँ पे हम रेंज सेलेक्ट करेंगे। तो रेंज हमने ये सेलेक्ट की तो ये रेंज यहाँ पे आ गई B four colon F four. इसके बाद क्या करेंगे हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जितने भी नंबर है ये काउंट होके यहाँ पे आ गए। इसके बाद अगर मैक्सिमम वैल्यू ये देखनी है तो सिंपली हम मैक्सिमम वैल्यू कैसे देखते हैं, यहाँ पे इक्वल टू साइन यूज़ किया, यहाँ पे मैक्स लिखेंगे एम ए एक्स। ये देखो मैक्स लिखने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक करने के बाद ये रेंज सेलेक्ट करेंगे। ये रेंज सेलेक्ट की कि इसमें हमने मैक्सिमम वैल्यू देखनी है। इसके बाद ब्रैकेट बंद की, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस किया। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो वैल्यू हमने सेलेक्ट की थी इसमें जो मैक्सिमम वैल्यू है ये है हमारे पास 85। ये देखो ये हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू है, तो ये मैक्सिमम वैल्यू आ गई। अगर हम मैक्सिमम वैल्यू insert function के जरिए करना चाहते हैं तो इसको यहाँ पे डिलीट करते हैं, ये डिलीट की। इसके बाद यहाँ पे insert function यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे सर्च फॉर ए फंक्शन यहाँ पे लिखा मैक्स, एम ए एक्स ये लिखा। ये लिखने के बाद गो पे क्लिक किया। गो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैक्स ये लिखा हुआ यहाँ पे आ गया। यहाँ पे क्लिक किया और ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये मैक्स ये लिखा हुआ आ गया। आने के बाद यहाँ पे नंबर यहाँ पे दिया गया है, तो रेंज हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो रेंज जो है हम ये सेलेक्ट करेंगे कि इसमें हमें मैक्सिमम वैल्यू बताए। ये रेंज सेलेक्ट की तो ये रेंज यहाँ पे आ गई B five colon F five ये आ गई।
आने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो 85 यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू है। तो इसी तरह ये मिनिमम वैल्यू है, इसको भी सिंपली हम यहाँ पे निकालना चाहते हैं तो इसको यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू साइन और यहाँ पे मिन यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद ये देखो एम आई एन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे ये मिनिमम वैल्यू निकालनी है। इसके बाद ये रेंज सेलेक्ट की, सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट यहाँ पे बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, इसके बाद एंटर प्रेस किया। ये जो है मिनिमम वैल्यू है, ये देखो 45 यहाँ पे मिनिमम वैल्यू है। ये देखो सभी वैल्यू 45 से अबव है, तो ये मिनिमम वैल्यू है। इसी को हम insert function के जरिए करेंगे, मिनिमम वैल्यू को निकालेंगे। यहाँ पे इसको डिलीट किया, डिलीट करने के बाद insert function पे जाएंगे। insert function पे जाने के बाद यहाँ पे सर्च फॉर ए फंक्शन यहाँ पे लिखेंगे मिनिमम, यहाँ पे एम आई एन ये लिखा हमने। लिखने के बाद यहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे। गो पे क्लिक करने के बाद ये देखो सेलेक्ट ए फंक्शन यहाँ पे ऊपर सबसे ऊपर आ जाएगा मिनिमम। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे मिनिमम यहाँ पे लिखा हुआ आ गया, ये मिनिमम यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। इसके बाद ये नंबर यहाँ पे रेंज सेलेक्ट करेंगे, तो ये रेंज हमने यहाँ पे सेलेक्ट की, तो ये हमें मिनिमम वैल्यू यहाँ भी शो हो जाती है। ये देखो 45 ये मिनिमम वैल्यू है। हमने क्या करना है, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू शो करनी है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे मिनिमम वैल्यू आ जाएगी। तो इस वीडियो में हमने insert function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।